नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है उन बच्चों के लिए जिन्होंने अपना Italy का और Romania का MBBS के लिए अप्लाई किया हुआ है, जहाँ MBBS के लिए, जहाँ अनदर जनरल स्टडीज़ के लिए। आइदर उन्होंने हमारी एजेंसी के थ्रू अप्लाई किया है, जहाँ किसी और भी एजेंसी के थ्रू अप्लाई किया है, जहाँ जो अप्लाई करना चाहते हैं इन दो कंट्रीज़ में। मैं Italy और Romania के बारे में बताऊंगा। तो Italy के लिए मैं सबसे पहले ये बता दूं कि आप अपने इमीडिएटली, मैं उन बच्चों से ज़्यादा रिक्वेस्ट कर रहा हूं जिन बच्चों ने हमारे साथ रजिस्ट्रेशन की हुई है। मैंने उनको मेल्स के ऊपर भी बता दिया है, इवन उनको मैंने Whatsapp के ऊपर भी मैसेज ड्रॉप कर दिया है कि ये ये डॉक्यूमेंट को किस तरीके से आपने फर्दर लीगलाइज करवाना है या एचआरडी करवाना है। तो उन बच्चों से मेरी हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, Italy वाले जो MBBS के लिए हमारे थ्रू अप्लाई किए हुए हैं, कि वो आप अपने जो एचआरडी है इमीडिएटली अपने टेंथ ट्वेल्थ के डॉक्यूमेंट को एचआरडी इमीडिएटली करवा लें, क्योंकि एचआरडी के बाद हमें उस डॉक्यूमेंट को अपोस्टल करवाना पड़ता है। अपोस्टल के बाद उस डॉक्यूमेंट को फिर हमें ट्रांसलेशन कराना पड़ता है इटालियन लैंग्वेज में, और उसके बाद हमें DOV, declaration of value, Italian embassy से करवाना पड़ता है। तो डीओवी के लिए डेट्स ऑलरेडी ओपन हो चुकी हैं एम्बेसीज में, और डॉक्यूमेंट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है एट द टाइम ऑफ जब आपने अपना वीज़ा अप्लाई करना है। तो Italy में जो अनदर स्टूडेंट्स जो अप्लाई करते हैं, कोई इंजीनियरिंग के लिए जा रहा है, कोई बिजनेस के लिए जा रहा है, उनके वीज़ाज काफ़ी रिफ्यूज़ हो रहे हैं पिछले चार साल से। बट जो MBBS वाले स्टूडेंट हैं उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी, जो मेरा अपना एक्सपीरियंस है। तो वो बच्चे इमीडिएटली ये अपने डॉक्यूमेंट को लीगलाइज करवा लें, अदरवाइज़ आप काफ़ी सफ़र हो सकते हैं, आपसे ये चांस भी मिस हो सकता है। इन केस अगर आप आई मेट टेस्ट अपना क्लियर कर लेते हैं, आई मेट टेस्ट क्लियर करने के बाद आपके पास टाइम नहीं होता ये डॉक्यूमेंट प्रोसेस का। ये डॉक्यूमेंट प्रोसेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है Italy के लिए। तो मैं हाथ जोड़कर अपने बच्चों से भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ जो मेरे साथ ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं, जहाँ कि जिन बच्चों ने अपने लेवल पर प्रोसेस कर रहे हैं या जो बच्चे अपना प्रोसेस करवाना चाहते हैं, ये अपने डॉक्यूमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको करवा कर रखना है। अभी आते हैं Romania और Bulgaria के ऊपर। तो जिन बच्चों ने Romania और Bulgaria के लिए MBBS के लिए हमारे पास अप्लाई किया हुआ है, उन बच्चों के लिए मेरी रिक्वेस्ट है, जहाँ उन बच्चों के लिए जो रजिस्ट्रेशन हमसे करवाना चाहते हैं MBBS जहाँ जनरल स्टडीज़ के लिए Romania और Bulgaria, जिन्होंने वहाँ पर बीटेक करने जाना है, एमटेक करने जाना है, या वहाँ पर कोई बिजनेस में अपनी बैचलर या मास्टर या पीएचडी करने जाना है, उनके लिए भी ये डॉक्यूमेंट प्रिपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। इन डॉक्यूमेंट के विदाउट हम आपका एडमिशन भी अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो वो डॉक्यूमेंट कौन कौन से हैं मैं इस वीडियो के थ्रू आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। ये डॉक्यूमेंट इमीडिएटली हमें आप अपोस्टल करवा कर दीजिए ताकि हम आपका एडमिशन इमीडिएटली स्टार्ट करें, क्योंकि 15 अप्रैल को वहाँ की सब यूनिवर्सिटीज़ के पोर्टल ओपन होने वाले हैं, मतलब 70-80% यूनिवर्सिटीज़ के पोर्टल ओपन होने वाले हैं। और हमारी कोशिश है कि जितनी जल्दी हो हम आपका मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन्स के लिए डालें जो MBBS है जहाँ जनरल स्टडीज़ वाले, ताकि आपका एडमिशन्स आ जाए, क्योंकि वहाँ पर जो स्टडी है इकोनॉमिकल है और कंपटीशन काफ़ी रहता है। तो उनके जो डॉक्यूमेंट है, पहले तो सारे के सारे एकेडमिक डॉक्यूमेंट व्हाटसोएवर है टेंथ ऑनवर्ड, उनको सबको आपने अपोस्टल करवाना है, उसमें एचआरडी की ज़रूरत नहीं है। खुद अपोस्टल करवा सकते हैं तो ठीक है, हमें अपोस्टल के लिए देंगे तो हम पंद्रह सौ रुपये एक डॉक्यूमेंट का लेते हैं, हम खुद अपोस्टल करवा देंगे। ये एडमिशन के लिए डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट है, इसके बगैर एडमिशन भी हम प्रोसेस नहीं करवा पाएंगे आपका। दूसरा मेडिकल का सर्टिफिकेट, मेडिकल के लिए जिन बच्चों ने MBBS के लिए जाना उनके लिए अलग फॉर्मेट है मेडिकल का, जिन बच्चों ने जनरल स्टडीज़ के लिए जाना है उनके लिए अलग फॉर्मेट है, वो भी फॉर्मेट हम आपको प्रोवाइड कर, कर देंगे। आपने किसी भी MBBS डॉक्टर से उनके लेटर पैड के ऊपर टाइप्ड करवाकर वो आ, मेडिकल सर्टिफिकेट लेना है। वो मेडिकल सर्टिफिकेट भी अपोस्टल होता है, आप खुद भी करवा सकते हैं, हमें देंगे हम भी करवा देंगे। आपकी police clearance certificate PCC passport office की ही चाहिए, वो भी आप इमीडिएटली उसकी अपॉइंटमेंट लेकर नियर बाई पासपोर्ट ऑफिस में अप्लाई कर दें। मैंने फिर बता दिया, रिपीट कर रहा हूँ, बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि वो डॉक्यूमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। विदाउट पीसीसी हम आपका एडमिशन ही नहीं अप्लाई कर पाएंगे और जितना लेट करेंगे उतनी प्रॉब्लम आपको आएगी, क्योंकि उसको हमने फिर लीगलाइज भी करवाना है। आपका date of birth certificate is very important, date of birth certificate भी चाहिए जो कि इंग्लिश मीडियम में होना चाहिए, वो भी अपोस्टल होना चाहिए, वो भी अगर आप खुद कर सकते हो तो खुद करें, नहीं तो हमें देंगे तो हम आपका वो अपोस्टल करा देंगे। इसके अलावा माइग्रेशन सर्टिफिकेट Bulgaria में लगता है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट का फॉर्मेट मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ से आपने ट्वेल्थ की है या बीए की है या मास्टर किया है, वहाँ से आपने वो लेना है, उसका फॉर्मेट क्या है मैं बता दूंगा, उसको भी वहाँ पे लीगलाइज करवाना पड़ता है। ये जो डॉक्यूमेंट है बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है at the time of admission. इसके बगैर हम एडमिशन ही नहीं करवा पाएंगे। एक से डेढ़ महीने का टाइम है, पोर्टल ओपन होने के बाद इतना ही टाइम रहता है और हमारी कोशिश होती है कि हम मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ में आपका एडमिशन अप्लाई करें। फिर आप हमें ब्लेम मत कीजिए करिए जिन बच्चों ने हमसे रजिस्ट्रेशन भी करवाई हुई है, चाहे खुद भी प्रोसेस करें कि हमें मालूम नहीं था कि सर ऐसा ऐसा होना है। तो मेरी हाथ जोड़कर अपने बच्चों से स्पेशल रिक्वेस्ट है जिन्होंने हमें ऑलरेडी रजिस्टर्ड किया हुआ है कि वो इमीडिएटली ये डॉक्यूमेंट को आप लीगलाइज करके हमें कॉन्टैक्ट करें, क्योंकि जब हम भी फ़ोन करते हैं और आप देखिए हमारी एक एजेंसी है, हम क्लाइंट को बार बार फ़ोन करते हैं कि सर ये भेजें ये भेजें, क्लाइंट बस ये समझता है कि अभी क्राउन वालों को केस दे दिया है, क्राउन वालों ने सारा कुछ करना है। वो एक छोटी सी एसओपी भी बता दें या सीवी भी कह दें ना क्लाइंट को बनाने के लिए, वो कहता है यार ये क्या होता है, ये मैं कैसे बनाऊंगा। आप कुछ समझने की कोशिश करें। मेरे पास तो हज़ारों केस चल रहे हैं क्लाइंट्स के। आप तो आपका इंडिविजुअल है, आप जितनी बड़ी अपनी एस फॉर्मेट मैं प्रोवाइड कर सकता हूँ, आप जितनी बड़ी अपनी एसओपी बनाएंगे वो आप बता सकते हैं क्या क्या मटीरियल, मैंने तो फिर उसी पैटर्न की बनानी है। जितना बढ़िया आप सीवी बना सकते हैं तो आपको ज़्यादा नॉलेज, क्योंकि मैंने फिर सीवी बनाने एक ही पैटर्न के, आप बढ़िया चीज़ अपने केस में कर सकते हैं, क्योंकि इन चीज़ों के पॉइंट्स मिलते हैं वहाँ पर at the time of admission. तो आप हमसे जितना कोऑपरेशन करेंगे हम उतनी जल्दी आपके एडमिशन और Visa में हेल्प करेंगे। Visa के टाइम में यही डॉक्यूमेंट चाहिए, एक आपकी बैंक स्टेटमेंट की रिक्वायरमेंट है, वो Visa के टाइम है। एडमिशन हम इन डॉक्यूमेंट के विदाउट नहीं अप्लाई कर पाएंगे, चाहे वो Italy, चाहे वो आपका Romania, चाहे Bulgaria। Italy के लिए डीओवी का मैंने प्रोसेस बता दिया, एडमिशन और आईमेट के लिए ये डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं होती जो मैंने बताई है। तो इन कंट्री से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, स्टिल आप इन कंट्रीज़ में MBBS के लिए जाना चाहते हैं या जनरल स्टडीज़ के लिए जाना चाहते हैं, तो आप इमीडिएटली Crown Immigration से संपर्क करें। Crown Immigration आपको बेस्ट से बेस्ट गाइड डेंस प्रोवाइड कर सकता है कि आपका एडमिशन हम किस वे से करवा सकते हैं, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। इवन अगर आपका यहाँ से एडमिशन नहीं भी होता तो हम आपको प्रिपेरेटरी प्रोग्राम में भी इन कंट्रीज़ में भेज सकते हैं। After preparatory you can start your MBBS there. तो इससे रिलेटेड, MBBS से रिलेटेड और बहुत सारे अनदर कंट्री से रिलेटेड, जनरल स्टडी से रिलेटेड हमारे चैनल के ऊपर हज़ारों वीडियोस, अगर उनको भी देखना चाहते हो मेरे चैनल को ब्राउज करके देख सकते हो। और मैं डेली एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपने चैनल के ऊपर डालता हूँ, अगर उनको आप रेगुलर देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में लगे हुए बेल आइकन को जरूर पुश करें। लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.